आज की जो प्रेस वारता की उसका मुख विशे जो था वो तर्लोचन सिंग वजीर हत्याकान जो सेप्टमबर 2021 में हुआ था जिसको अप्रोक्सिमेटली सवा साल जेट साल जैसे हो गए क्योंकि तर्लोचन सिंग वजीर यहां अपनी कम्यूटी के एक स्ट्रॉंग लीडर थे वहीं वो अनदर कम्यूटी के वी जैसे हमारी पके लिए आल जीन के ट्रांसपोर वेलफेर एसोशेशन ये एक ऐसा गुंदस्ता है जिसमें हर कम्यूटी का आदमी है वो इसके वी बड़े चहता एक नेता के तोर में थे क्योंकि उन्होंने जैसे हमारे प्रदानसा पहले बता रहे थे कि उन्हें 40-45 साल अपने ट्रांसपोर्ट को दिये तो उनकी हत्या हुई थी उनकी हत्या के विशे में कहीं ना कहीं साल सवा साल से यहां परिवार एक निदाशा में जी रहा था वहां में आल जीन के ट्रांसपोर वेलफेर एसोशेशन वी इस निदाशा जनक इसमें था कि आज सवा साल हो गया तलोचन सिंग वजीर मडर केस में कोई डिवल्टमेंट नहीं हुई तो आज जब हम सुबा उठे न्यूस पर देखा तो उसमें एक फर्दर बड़ी बहुत बड़ी डिवल्टमेंट थी कि उसमें तीन बंदों औरों को पकड़ा गया दिल्ली क्राइम ले गई होगी कुछ एविडेंस मिले होंगे कुछ हुआ होगा जिसके तयाद आज हमने सुने पेपर में पड़ा कि तीन जम्मूं के और ऐसे चेरों को पकड़ा है जिसको इस कतल केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए जो भी है उसमें एरेस्ट जाला होगा है कि एरेस्ट जाला है तो हम एप्रिशेट करते हैं दिल्ली क्राइम को जो इस कतल केस में साल सवा साल से लगके आज कही न कही हमें ब्रोसा हुआ है कि जहां परिवार को पूरे समाच को नयाई मिलेगा और उन्हें कही न कही हमें नयाई दिया है मगर हमारी तरफ से RGN के ट्रांसपोर्ट वेलफेर एस्वेशेशन की तरफ से उनको ये रिक्वेस्ट रहेगी उनको ये गुजारिश रहेगी कि इस केस के सबंदित जो भी आदमी हो कोई भी बचना नहीं चाहिए आज के जो पेपर के अनुसार सुदर्शन सिंग वजीर जगपाल सिंग और हरजिंदर सिंग रहना ये तीन नाम हमने आज सुबा के पेपर में पढ़े हैं तो हम ये गुजारिश करेंगे क्राइम दिल्ली से कि इस के रिलेटिड इस के रिलेटिड तर्लोचन सिंग वजीर हत्याकान के केस के रिलेटिड जो भी आदमी इनवाल हो वह बचना नहीं चाहिए वह आदमी फांसी के फंदे तक जाना चाहिए